सुप्रभात छात्रों, मैं महेश कुशवाहा आज आपको कक्षा छः की हिंदी पढ़ाने जा रहा हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस समय हमारा भारत लॉकडाउन की स्थिति में है। ऐसी विषम परिस्थितियों में भारत सरकार के निर्देशानुसार ऑनलाइन कक्षाएँ देने का प्रावधान जारी किया गया है। उसी के माध्यम से मैं ये आपको वीडियो भेज रहा हूँ, जिससे कि आप लोग घर पर बैठकर अपनी पढ़ाई कर सकें। तो कक्षा छः की पुस्तक का नाम है मुस्कान, और इस पुस्तक का प्रथम अध्याय देखते हैं। प्रथम अध्याय है हमारा कर्मवीर, यानी कि कर्मवीर। इस अध्याय में लेखक ने कर्मवीर व्यक्तियों के बारे में वर्णन किया है। देखते हैं इसको एक बार हम पढ़कर देखेंगे, फिर उसके बाद में आपको व्याख्या कर कर बताएंगे। प्रथम पंक्ति है, देख कर बाधा विविध बहुविघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं। द्वितीय पंक्ति की तरफ देखते हैं। द्वितीय पंक्ति में क्या कहा गया है? द्वितीय पंक्ति ये है, काम कितना ही कठिन हो किंतु कुताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। हो गए एक आन में उनके दिन, उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में बे ही मिले फूले फले। आज करना है जिसे करते उसे हैं आज ही, सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही। मानते जी की हैं वे सुनते सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही। भूल कर वे दूसरों का मुँह कभी ताकते नहीं, सॉरी भूल कर वे दूसरों का मुँह कभी तकते नहीं, कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं। अगली पंक्ति की तरफ देखते हैं। जो कभी अपने समय को यूं बिताते हैं नहीं, काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं। आजकल करते हुए जो दिन गवाते हैं नहीं, यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं। बात है यह कौन जो होती है नहीं उनके किए, बेनमूने आप बन जाते हैं औरों के लिए।
चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देते बना, वक्त पड़ने पर करें जो शेर का भी सामना। जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके जिनके हैं जी में ये ठना। कोस कितने ही चलें, कोस कितने ही चलें पर वे कभी थकते नहीं। कौन सी है गांठ जिसे खोल वे सकते नहीं। आइए प्यारे बच्चों, अब हम इसकी व्याख्या देख लेते हैं कि इसकी व्याख्या क्या होगी। तो प्रथम पंक्ति है, देख कर बाधा विविध। देख कर बाधा विविध, विविध का मतलब होता है विभिन्न प्रकार का। बहुविघ्न घबराते नहीं। बहुविघ्न, बहुविघ्न का मतलब होता है बहुत ही अड़चनों में भी नहीं घबराते हैं। कौन? जो कर्मवीर व्यक्ति हैं। कर्मवीर का मतलब होता है निरंतर कर्मरत रहने वाला मनुष्य, हमेशा अपना निरंतर काम करता रहता है, कर्म करता रहता है। वो व्यक्ति बहुत सी बाधाओं को देखकर, विभिन्न प्रकार की बाधाओं को देखकर बहुविघ्न यानी कि बहुत सी अड़चनों में भी नहीं घबराते हैं। रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं, और यानी कि भाग्य के भरोसे नहीं रहते हैं और दुख भोग पछताते नहीं। इसी प्रकार दुख जो है भोग कर नहीं पछताते हैं। द्वितीय पंक्ति है, काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं। कितना भी कठिन काम हो, कितना भी हार्ड वर्क हो, और वो उकताते, उकताना का मतलब हो उबना, उबते नहीं है। भीड़ में चंचल बने, अगर भीड़ हो तो वहाँ पर चंचल, चंचल का मतलब होता है जो निरंतर गतिशील हो, ठीक है, डायनेमिक। तो वो चाहे भीड़ कितनी भी हो वहाँ पर अपना निरंतर गतिशील रहते हैं। जो वीर दिखलाते नहीं और वीर दिखलाते नहीं हैं। कहने का मतलब अपना काम निरंतर करते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि हाँ और लोगों के सामने अपने आप को वीर दिखलाने के लिए बहुत ही उनके सामने कुछ दिखावा करें, ऐसा नहीं करते हैं। हो गए एक आन में, हो गए एक आन में। आन का मतलब बच्चों होता है संकल्प, डिसीजन। एक आन में, एक का मतलब एक, आन में संकल्प में उनके बुरे दिन भी भले हो गए। एक आन में, एक संकल्प में उनके बुरे दिन जो थे वो भी भले हो गए। सब जगह सब काल में बे ही मिले फूले फले। और सब जगह, सब जगह का मतलब एवरीवेयर, प्रत्येक जगह, सब काल एवरी टाइम, प्रत्येक काल प्रत्येक समय में बे ही मिले फूले फूले फले, यानी कि फूले फले का मतलब कहने का मतलब एक जैसी स्थिति में मिलते हैं, हर समय एक जैसे ही मिलते हैं, फूले फले मिलते हैं, धन धान्य मिलते हैं। तो इस टाइप से वे सब जगह सब काल में फूले फले मिलते हैं। आज करना है जिसे करते हैं उसे है आज ही, और जिस काम को आज करना है उसे आज ही कर डालते हैं। सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते वही, और जो सोचते हैं कहते हैं वही कुछ कर दिखाते हैं। मानते जी की हैं वे सुनते सदा सबकी कही, और जी की मानते अपने मन की अपने हृदय की बात को मानते हैं, और वे सुनते सदा सबकी सबकी कही सुनते हैं। एक लोकोक्ति है कि करो सबकी और करो मन की, सुनो सबकी करो मन की, ठीक है। तो जो कर्मवीर होते हैं वो सुनते सबकी हैं मगर करते मन की हैं। जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही, और कर्मवीर जो होते हैं वे अपनी मदद अपने आप ही करते हैं। यानी कि अगर व्यक्ति का सबसे बड़ा सहयोगी होता है वह स्वयं ही होता है। अगर कोई कार्य है तो वो अपने मन में ठान ले कि हमें कार्य करना है, तो वो अपने लिए अपन, अपना ही मददगार साबित होता है। भूल कर वे दूसरों का मुंह कभी तकते नहीं, और भूल कर वे दूसरों पर आश्रित नहीं होते हैं, दूसरों पर निर्भर नहीं होते हैं। कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं, और ऐसा कौन सा जगत में काम है जो कर्मवीर जो होते हैं वो उसे कर नहीं सकते हैं। आइए अगली पंक्ति की तरफ। जो कभी अपने समय को यूं बिताते हैं नहीं, यानी कि अपने समय को व्यर्थ नहीं होने देते हैं, गंवाते नहीं हैं। काम करने की जगह बातें बनाते हैं नहीं, और जब काम करना होता है तो बातें नहीं बनाते हैं, बातें टालते नहीं, आज नहीं कल नहीं परसों नहीं, इस टाइप से बातें नहीं टालते हैं। आज करते हैं, आज करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, सॉरी आजकल करते हुए जो दिन गंवाते हैं नहीं, और आजकल करते हुए दिन नहीं गंवाते हैं। यत्न करने में कभी जो जी चुराते हैं नहीं। यत्न, यत्न का मतलब होता है प्रयास, एफोर्ट, और प्रयास करने में कभी जी नहीं चुराते हैं, निरंतर प्रयास करते रहते हैं। बात है यह कौन जो होती नहीं उनके की, ऐसी कौन सी बात है, ऐसा कौन सा काम है जो उनके करने पर नहीं होती है। बेनमूना आप बन जाते हैं औरों के लिए, और ऐसे ही बेनमूने आप लोगों के लिए यानी कि औरों के लिए बन जाते हैं। बात है ये कौन जो होती नहीं उनके लिए। कौन सी ऐसी बात है जो उनके लिए नहीं होती है। बेनमूने आप बन जाते हैं औरों के लिए, और वही नमूने आप यानी कि औरों के लिए बन जाते हैं। चिलचिलाती धूप को जो चांदनी देते बना, यानी कि जो चिलचिलाती धूप है, कठिन से कठिन कार्य है, उसको भी वो सरल बना देते हैं। जो चांदनी देते बना, वक्त पड़ने पर कर, करें जो शेर का भी सामना, और वक्त जब पड़ता है तो वो शेर का भी सामना, यानी कठिन परिश्रम कर देते हैं इतना कि शेर से यहाँ पर तुलना की गई है कर्मवीर व्यक्तियों की। जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना। हंस हंस के लोहे का चना चबाने का मतलब है बहुत ही कठिन परिश्रम करते रहते हैं, बहुत ही कठिन कठिन काम कर जाते हैं। लोहे का चना चबा लेना इसको कहा गया है। है कठिन कुछ भी नहीं जिनके हैं जी में यह ठना, और उनके लिए कुछ भी कठिन नहीं है जिनके जी में ये ठना है कि मुझे करना ही है। कोस कितने ही चले पर वे कभी थकते नहीं। कितने भी कोस चल जाएं, कितने भी डिस्टेंस चल जाएं, तय कर जाएं, मगर वो कभी थकते नहीं हैं। कौन सी है गांठ जिसे खोल वे सकते नहीं। कौन सी है गांठ, द्वेष, बैर जिसे वे खोल नहीं सकते हैं। तो इस प्रकार से ये मैंने आपको कक्षा छः की का प्रथम अध्याय उसकी व्याख्या सहित समझाया है बच्चों। इसी प्रकार से द्वितीय अध्याय, तृतीय अध्याय पढ़ने के लिए आप हमारे अगली वीडियो देख सकते हैं और आप घर बैठे पढ़ाई कर सकते हैं। धन्यवाद छात्रों।